हेलो दोस्तो हम बात करें तो दुनिया के उन 20 देशों के बारे में जहां भारते फ्री में जा सकते हैं लास्ट वीडियो में हमने बात की केनिया के बारे में और इस वीडियो में मैं एक ऐसे देश के बारे में बताने जा रहा हूँ मैं बात कर रहा हूं एक बहुत ही खुबसूरत देश मालदीव के बारे में तो दोस्तो आज हम जानेंगे मालदीव के बारे में कुछ आशम कुछ नया आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो आपका most welcome हमारी चैनल को subscribe कर लें ताके आपको ऐसे ही नए नए वीडियो की notification मिलती रहे मालदीव South Asia में भारत और श्रीलंका के नीचे हिंद महासागर में बसा हुआ एक छोटा सा देश है जो करीब 1190 आइलेंड से मिलकर बना हुआ है लेकिन यहां सिर्फ 200 आइलेंड पर ही लोग रहते हैं दोस्तो मालदीश एशिया का सबसे चोटा देश है और इसी के साथ साथ यह दुनिया का 187 नमबर पर आने वाला देश है और दुनिया का सबसे चोटा मुस्लिम देश भी है यहां की आबादी 3,92,000 है और इसी के साथ आबादी के लिहासे यह दुनिया का 175 नमबर पर आने वाला चोटा देश है मालदीश की राजधानी और यहां का सबसे बड़ा शहर माले है माले अपने रंग बिरंगी बिल्डिंगों और मस्जिदों के लिए पूरी दुनिया में मशूर है और इस शहर में इस देश की एक तहाई आबादी रहती है मालदीश में 98% लोग पढ़े लिखी है मालदीश की क्रंसी रूपिया है और यह भारत की क्रंसी से चार गुना वड़ी है और मालदीश का एक रूपिया भारते चार रूपे के बराबर होता है मालदीश एक इस्लामिक देश है जहां 98% लोग इस्लाम को फॉलो करते है और अगर आप यहां गूमने जाते हैं तो आपको यहां के धर्म का सम्मान करना होगा यहां की खुबसूरती बेमिसाल मानी जाती है और भारती यहां बहुत ही कम पैसों में खुबसूरत नजारों का मज़ा उठा सकते हैं मालदीस आइलेंड कपल के लिए किसी जन्नस से कम नहीं है जहां पूरी दुनिया से कपल्स हनीमून मनाने और अपनी व्यादे सजाने के लिए यहां आते हैं और इस लिए इससे परफेक्ट हनीमून डेस्टिनेशन भी कहा जाता है यहां पर कपल के लिए सी साइट पर केंडल लाइट दिनर का इंतजाम भी किया जाता है जो हर कपल का सपना होता है आईलेंड पर बसा होनी की वज़े से यहां के लोग या टूरिस्ट बोट और एयर टेक्सी का इस्तुमाल एक आईलेंड से दूसरे आईलेंड पर जाने के लिए करते हैं माल्डीस का सी बीच पुरी दुनिया में मशूर है क्योंकि यहां के बीच का कलर बहुत ही लाजवाब होता है जहां कम गहरे वाले पानी में ये हलके हलके नीले रंका दिखाई देता है तो वहीं जिस जादा गहरे पानी में डाग बुलू नजार आता है जो देखने में बहुत ही खुपसूरत लगता है साथ ही यहाँ पर दूत के जैसे सफेद रेट की चादर देखकर नजर नहीं हटती है जिस से यह आइलेंड और भी जादा खुपसूरत हो जाता है यहाँ पर पानी में तैरता हुआ वुड़न फाइस्टार रिजॉर्ट पूरी दुनिया में मशूर है जो टूरिस्ट को अपनी और खीश लाता है यहाँ सीसे की तरह चमकता हुआ साफ पानी और बेहत खुपसूरत रिजॉर्ट आपको सपनों की दुनिया में लेकर चला जाएगा यहाँ पर आप समंदर में बहुत सारी एक्टिविटीज भी कर सकते हो जैसे के वाटर ड्राइविंग, अंडर वाटर स्कूटर राइडिंग, इसकूपा ड्राइविंग, कैंफो पैंडलिंग इन आइलेंड्स में 10,000 सिर्जादा रंग बेरंगी मचलियों की प्रजाती पाई जाती है, जिसे आप वाटर ड्राइविंग या अंडर वाटर स्कूटर ड्राइविंग करके देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे होटल्स को समंदर के अंदर बनाया गया है, यहाँ पर खाना खाते हुए आप समंदर की गहराई और उसकी खूपसूरती का मज़ा उठा सकते हैं मालदीज में अंडर वाटर स्पा, अंडर वाटर होटल और अंडर वाटर घर भी है जो समंदर के अंदर बनाया गया है जिसे आप समंदर की खूपसूरती और खूपसूरत मचलियों को अपनी आखों के सामने देख सकते हैं आपको ऐसा लगेगा कि आप खूद एक समंदर की कोई मचली है रात के वक्त यहां के कई आइलेंस के बीच के पानी नीले रंग के चमकते हुए तारों की तरह नजर आते हैं जिसे आपके आखे बार बार देखना चाहेंगी मालदीज को टूरिस के लिए सबसे सेव देश माना जाता है यहां आप अपने होटल का दरवाजा खुला छोड़ सकते हैं या अपने सामान को यहां वहां बीच पर कहीं भी रख सकते हैं आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है मालदीज दुनिया में सबसे नीचे बसाववा देश है जिसके समंदर से उचाई सिर्फ देड़ मीटर है यानि ये देश आपके हाइट से भी कम उचा है जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हर साल समंदर का पानी उपर आता जा रहा है जिससे ग्लोबल वार्मिंग से दुनिया में सबसे ज़ादा खतरा इसी देश को है अगर इस देश के हित में कुछ किया नहीं गया तो अगले सौ सालों में ये देश पूरी तरह से दूप जाएगा क्योंकि मालदीश के कई सारे आइलेंड अल्रेडी पानी में दूप चुके हैं मालदीश सौथ एशिया का सबसे अमीर देश है और मालदीश के 30% से ज़ादा इंकम तूरिस से आती है अगर आप मालदीश जाना चाहते हैं तो एक आदमी का मालदीश जाने का कुल खर्च एक भारते के लिए 40-45,000 तक होगा तो दोस्तों आप कभी मालदीश गए हैं ये जाना चाहते हैं अपना एक्सपिरियंस हमें कमेंड में बताइए और आप किन देशों के बारे में जानना चाहते हैं वो भी हमें कमेंड में लिक के बताइए हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजिए ताके मैं आपके लिए ऐसे खुबसरत देशों के बारे में वीडियो बनाता रहूँ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए शेर किजिए and lastly thanks for watching